हेलो फ्रेंद्स, वेलकम तु यॉर लीट्रिव चानल, स्टरीग वट्सोनल और हमने इंटेग्रेशन स्टार्ट कर दिया है, क्लास 12 माथ्स का, अब हमारे पास है, सी बीसी का एक्सराइज 7.1 आप देख सकते हैं, यहाँ पे हम कुछ बेसिक क्वेशन से स्टार्ट करते हैं, इंटेग्रेशन में, भी हाँ many exercises, और हर एक्सराइज सेस का, हर question आपको करना है, तभी, तभी, इंटेग्रेशन में गमांड बनती है, और बहुत ही, अगर एक बार आपको आजाता है, तिस गेध और फीघ्रे चांटर, तक से बाइड्स का रेज का इसे करेंगे, इन federalbOS इ इसके respect में, with respect to x, ऐसा हम लिखना सीखेंगे, because question में सिर्फ sin 2x है, और क्या बोला है, find an anti-derivative or integral, anti-derivative find करो, और integral find करो, तो कर लेते हैं, साइन का differentiation होता था, cos 2x, right, और integration क्या होता है, minus, औरटा हो जाता है, minus cos 2x, ठीक है इतना, जितना angle था, उतना ही, अब 2x का differentiation क्या होता है, 2, और 2x का differentiation 2 होता है, जो भी ये number है, इसको हम इस बार multiply में ही नहीं लिखेंगे, कहां लिखेंगे, divide में, integration में यही difference है, differentiation में हम लिखते है, तो हम लिखते है, 2 cos 2x, 2 पर आथा, numerator में यहां divide में आता है, और साथ में constant आता, that's it, this is your answer, ठीक है, let's see question number 2, question number 2, क्या हो जाएगा, integration of cos 3x, due respect to x, cos का differentiation होता है, क्या, minus sin x, यहां पे उल्टा, minus नहीं आएगा, तो sin x, मतलब 3x, और 3x का differentiation होता है, 3, वहाँ आता, multiply, यहां क्या आएगा, divided, ठीक है, next है, e raised to 2x, e raised to 2x का integration, क्या हो जाएगा, e raised to 2x का differentiation तो e raised to 2x ही होता है, तो integration भी सेम रहेगा, 2x का differentiation 2 होता है, जो कि multiply में आता, यहां क्या जाएगी वही चीज, divide में, और plus c, plus c लगाते हैं, चलना है हमको, next question, question number 4, अब इसके करने के दो तरीके हैं, या तो आप डारेक्ट पावर का कर दे, पावर का कैसे हमने किया था, x raised to n का integration हमने किया था, xn plus 1 किया था, हमने first formula, part 1 मैंने upload कर दिया है, उसमें है, xn plus 1 upon n plus 1 plus c, तो इसमें क्या आजाएगा, x raised to n कंसिडर करें, तो यह आजाएगा, ax plus b की पावर 3 upon, 2 plus 1, 3 plus c, आगया, ax plus b की पावर 3, एक बढ़ा के पावर, ठीक है, बहुत ही असान, अच्छा, अब जैसे जैसे हम करेंगे न, वैसे वैसे मैं नहीं नहीं चीज़ें बताती जाओंगी, with the questions, अदवेस दमाग में बठाना मुश्किल हो जाता है, integration में ना तो कोई product tool है, ना ही कोई question tool है, ठीक है, अब तो उन cases में करते क्या है, जिब divide और multiply आता है, वो हम सीखते वैं जाएंगे, आगे, ही question है, sine 2x, minus 4, e raise to 3x, तो इसमें अलग-अलग integration हो जाएगा, इसका अलग करेंगे, इसका अलग करेंगे, with respect to x, with respect to x, sine का differentiation cost, लेकिन integration क्या होता है, minus cos x, 2x का 2 नीचे, 4 as it is, e raise to x का e raise to x, 3x का 3, plus c, बहुत easy, यह ना, देख लिए आपने कितना असान है, ओके, let's do 6th question, 6th question क्या है, 4 e raise to 4, 3x, plus 1, dx, तो अलग-अलग कर देते हैं पहले, 4 constant है, उसका कुछ नहीं करेंगे हम, e raise to 3x, 3x का 3 जुकी, डिवाइड में, 1 का integration क्या होता है, x, ठीक है, 1 का integration, क्योंकि x का differentiation 1 है, तो 1 का integration x, और यह हम्मारा हो जाता है, यहाँ पर answer, now question number 7, question number 7 है, देखें, यह है question number 7, x square 1 minus 1 upon x square dx, इसको हम कैसे करेंगे, अभी है multiply में, क्या product rule लगाएंगे, बिल्कुल भी नहीं, हम कुछ ना कुछ ऐसा करने की कोशिश करेंगे, कि हम multiply division को हटा सकें, तो हम multiply का sign अटा सकें, तो मैं bracket open करते हूं, x square into 1 is x square, minus x square upon x square, x square से x square गया 1, तो यह इतना आ जाता है, अब अलग-अलग integration करते हैं, x square dx minus 1 dx, x square का integration क्या होता है, x raise to n का, क्या होता था, xn plus 1, मतलब एक power बढ़ जाती है, तो हम यही करेंगे, एक power बढ़ जाएगी, x cube upon 3 minus 1 का integration x plus c, and that's your answer, ठीक है, ऐसा मत करना कि इसका integration है लग और इसका और multiply कर दिया नहीं, अंदर bracket open करके, हमने formula apply किया, और इस तरीके से हमारा answer आया, ठीक है, let's see, question number 8, question number 8, क्या है, integration of ax square plus bx plus c, तो a as it is, अलग-अलग हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, x square का x cube upon 3, b as it is, x का integration क्या हो जाएगा, x raise to 1 है, तो x square upon 2, c का integration, कुछ नहीं है, मतलब 1, देखें, यह ऐसे होगा, तो कि मैं पूरा खोल के करते हूं, ax square dx plus bx dx plus c dx, है ना, इसका आजाएगा, ax cube upon 3, b x square upon 2, sorry, देखनी रहा, ax cube upon 3, b x square upon 2, और यहाँ पे c constant है, और कुछ नहीं बचेगा, तो मतलब 1, है ना, कुछ नहीं है, तो मतलब 1, 1 का क्या होता है, x, और साथ में कोई constant, अब constant c नहीं लिख सकते हैं, already c हैं, तो d लिखते हैंगे, समझा, c constant था, as it is रहा, कुछ नहीं है, तो मतलब 1, 1 का क्या होता है, x, इसका मतलब, इसका मतलब यह है, one second, इसका मतलब यह है, जितने भी, यहाँ देखें, जितने भी 2dx का integration, तुमको बोले, तो क्या जाएगा, 2 as it is, x, 2x plus c, सपोज आपको बोला, adx, क्या जाएगा, ax plus c, समझा, इस तरीके से, ninth question, बहुत ही असान है, यह मैं आपको दे रही हूं, homework में, ninth आप homework करिए, नहीं आता है, कुछ problem है, तो comment करिए, and ask me, ठीक है, now tenth question, tenth question क्या है, root x minus 1 upon root x का whole square, यहाँ हम, क्या लगाने वाले हैं, identity लगाएंगे हम लोग, इसको direct n plus 1 नहीं कर सकते, अंदर भी पूरा भरपूर x x है, तो a minus b का whole square, a square plus b square minus 2 a b apply करेंगे, और क्या आजाएगा, root x का square क्या होता है, root x का square x, plus 1 upon root x का square, 1 upon x, root x से square कर जाता है, minus 2 into a into b, है न, कितना आजाएगा, root x से root x गया, और यहां यह आ गया, x plus 1 upon x minus 2, यह भी integration का answer नहीं आया है, यह तो अभी solve करके आया है, अब इसका integration हमको करना है, तो x अलग-अलग करके नहीं कर रही है, मैं डारेक करती हूँ, x का integration क्या होगा, x square upon 2, 1 upon x का integration, 1 upon x का, देखो, log x, यह किसी का differentiation होता है, वो सोचिए, log x का होता है, तो 1 upon x का integration क्या होगा, log x, formula कराए हैं, आप उनको पहले learn कीजिए, दस दस बार लिखिए, फिर हर question हो जाएगा, सारा formula का खेल है, 2 का integration क्या होगा, 2 x और साथ में c, समझा, question number 9 भी, इस तरीके से हो गया है हमारा, है न, अभी question number, sorry, question number 10 भी हो गया, इस तरीके से, तो आज के लिए इतना करते हैं, फिर next video में मैं और questions अफ्लोट करूँगी, till then इन question को two times कीजे, कोई भी doubt है तो comment करें और पुछें, thank you so much for watching, और like, share, subscribe करना मत भूलना, झालना करूँगी तरीके से,